आपने बहुतों को कहते सुना होगा कि उसका नाम बड़ा सार्थक है या उस अपने नाम का ही प्रारूप है। इस तरह से आपने जुड़ी बहुत सारी बातें सुनी होगी। तो आज की हमारी कहानी इसी नाम पर आधारित है। नाम नहीं, बल्कि व्यक्ति के नाम से जुड़े उसके कर्मों का फल पूरे देश में फैलता है या पूरे जगह पे सभी जानते हैं। तो नाम से जुड़ी इस कहानी को हम देखते हैं। प्राचीन समय में एक आश्रम में एक बालक पढ़ता था, जो कि पढ़ने में बड़ा ही अच्छा था। परंतु जब वो आश्रम में पढ़ता था तो सभी बच्चे उसके नाम का बड़ा मज़ाक उड़ाते थे, सभी उसे लज्जित करते थे, क्योंकि उसका नाम ही ऐसा था। उसका नाम था पापक। जैसा कि नाम सुन के ही लग रहा है कि पाप के कर्मों का या फिर कुछ भी ऐसी गलत बात, उसके नाम से उसे अपने नाम से ही घृणा होने लग गई थी। उसने बहुत कोशिश की कि सबको समझाने की या फिर कोई उसका मज़ाक न उड़ाए, लेकिन किसी ने नहीं सुनी। सभी उसका पीठ पीछे मज़ाक उड़ाते थे, सामने में भी उसे चिढ़ाते थे। एक दिन उसने सोचा कि उस बुरे नाम के स्थान पर कोई अपना वो अच्छा नाम रख ले तो फिर सब ठीक हो जाए। तो इसने क्या किया और उसने सोचा कि फिर इससे मुझे शर्मिंदा भी नहीं होनी पड़ेगी। तो उसने आचार्य से आश्रम में जो ऋषि मुनि थे उनके पास गया और उसने कहा कि आचार्य से कहा कि आचार्य, क्या मैं अपना गुरुजी, मैं अपना नाम नहीं बदल सकता हूँ? पापक के स्थान पर मेरा दूसरा नाम रख दीजिए, जिससे कि सभी अच्छे से मुझे न पुकार सके। तो ऋषि ने कहा कि नाम में क्या रखा है, नाम से कुछ भी नहीं होता है बेटा, सभी अपने कर्मों से जाने जाते हैं। तब भी पापक को एक ही जिद थी कि उसके नाम को बदल दिया जाए। तब गुरुदेव ने उन्हें, ऋषि मुनि ने उन्हें समझाया कि ठीक है बेटा, मैं तुम्हारा नाम बदल दूँगा। एक काम करो, तुम जाओ और पूरे नगर में घूम कर आओ और तुम्हें जो अच्छा नाम, प्यारा नाम हो उसे ढूंढ कर लाओ, मैं वही शुभ नाम तुम्हारा रख दूँगा। पापक तैयार हो जाता है। पापक घूमते घूमते एक गांव में पहुंचता है, क्योंकि उसे नाम अच्छा नाम जानना था, शुभ नाम जानना था। गांव में घुसते घुसते ही उसने देखा कि कुछ लोग क्या एक शव को लेकर फूकने के लिए जा रहे थे। पापक ने पूछा, क्यों भाई, कौन मरा है? लोगों ने कहा, इसी गांव का रहने वाला अमरपाल है। पापक चकित हो जाता है, क्या अमरपाल होकर वह मर गया? यह कैसे हो सकता है? उस आदमी ने कहा, तुम मूर्ख हो, भला अमरपाल नाम होने से कोई संसार में अमर हो सकता है? वह तो बस नाम था। पापक ने सोचा, ऐसे नाम से क्या लाभ, मुझे कोई सार्थक नाम ढूंढना होगा और भी अच्छा नाम।
तो पापक क्या करता है, अपनी दूसरी जगह की ओर जाता है। पापक ने सोचा कि चलो अगला नाम ढूंढे। आगे बढ़कर कुछ दूर उसे स्त्री गट्ठर लिए ढोती हुई मिली। उसने पूछा कि आपका नाम क्या है? तो उसने कहा, धनपाली। उसके बाद तपाक ने उसका काम पूछा। स्त्री ने कहा, मैं एक दरिद्र स्त्री हूँ, मेहनत मजदूरी करके पेट पालती हूँ। पापक ने सोचा, नाम तो धनी पाल ही है, पर काम कंगाली का। कैसी उल्टी बात थी। उसने स्त्री से पूछा, माता जी आप धनपाल हो, धनपाली होकर भी निर्धन क्यों हैं? स्त्री बोली, बेटा नाम से क्या होता है, तुम अपने धोखे में क्यों पड़ते हो? संसार में कर्म प्रधान है, अपने कर्मों को फैलाओ, अपने नाम को नहीं। स्त्री बोली, बेटा तुम बेकार के इस चक्कर में पड़े हो। पापक निराश होकर दूसरे गांव में पहुंचा। वहां भांति भांति के लोग मिले। एक चोर को राजा के सिपाही पकड़ कर ले जा रहे थे। पूछने पर उसका नाम पता चला, धर्मपाल बताया। वाह, नाम धर्मपाल और काम चोरी का। पापक के मन में एक सोच हुई कि आखिर नाम और काम ऐसा क्यों है। फिर उसे एक कंजूस मिला जिसे लोग धिक्कार रहे थे। पापक के पूछने पर उन्होंने इसका नाम धर्मदास बताया। पापक ने मन ही मन कहा, कैसी विचित्र बात है, देने में कंजूस और नाम धर्मदास। फिर उसे एक भिखारी मिली भीख मांगते हुए। पूछने पर उसका नाम पता चला लखपति राय। पापक ने कहा कि सोचो, घर घर मांगता भीख और लखपतिया नाम। ऐसे ही वो घूमता रहा और अन्य अनेक तरह की नामें मिली जो कि उसे बड़ा ही अटपटा लगा। फिर उसने देखा पापक आगे बढ़ता है और उसने देखा एक अद्भुत आसपास कहा, क्या अद्भुत लीला है, पढ़े लिखे लोग हैं बट नाम भी अजीब अजीब से हैं। फिर उसे एक विद्याधर मिला। पूछने पर पता चला कि वह पढ़ा लिखा नहीं है, पढ़ा लिखा कुछ भी नहीं और नाम विद्याधर। फिर उसे एक बैरागी मिलता है जिसका नाम पीताम्बर दास है। पापक ने कहा, बांधे लगोटा और फिर नाम पीताम्बर दास, इस नाम से क्या लाभ। और आगे जानकर एक आदमी खाट पर बैठा हुआ पूरा अपने शरीर को खुजला रहा था। उसके शरीर में बहुत सारे दाग थे। फिर भी सोचा, मुझे तो नाम से मतलब है। उसने उसका नाम पूछा। उसने अपना नाम निर्मल दास बताया। पापक को फिर फिर वही दशा होती है कि अरे ये कैसा नाम, नाम निर्मल दास और काम ऐसा। अरे भाई तुम कौन निर्मल दास तुमको मानेगा, नाम से तो बड़ा धोखा लगता है। इस प्रकार घूमते घूमते अपने अनुभव से थक चुका था। केवल नाम ही किसी की महिमा सिद्ध नहीं करती। लौट कर वो दोबारा अपने ऋषि मुनि के पास आया और आचार्य से पूछता है, कि आचार्य के पास आके एकदम दुखी उदास बैठ जाता है। तब आचार्य ने पूछा, कहो पापक, अपने लिए तुम्हें कौन सा नाम चुन लिया? पापक ने कहा, देव, नाम तो बहुत मिले, परंतु उसके कारण मैंने किसी का गौरव बढ़ता हुआ नहीं देखा। जिसका नाम अमरपाल है वह मर गया, धनपाली है पैसे पैसे के लिए तरसती है, धर्मपाल है चोरी में पकड़ा गया, धर्मदास है महाकृपण था, लखपति राय भीख माँगता है, विद्याधर महामूर्ख था, पीताम्बर दास शरीर पर कपड़ा नहीं है, निर्मल दास नाम के व्यक्ति को देखा जिससे घृणा हो रही थी। ऐसी दशा सोचते सोचते मुझे समझ में नहीं आ रहा कि मैं क्या करूँ। वास्तव में अपने गुण और चरित्र से किसी का मान और सम्मान होता है। मैं अब नाम के महत्व को नहीं देता क्योंकि नाम में बड़ा खोट है। आचार्य ने कहा, मुनि पुत्र, मैंने तुम्हें इसी को सीखने को भेजा था, मैंने तुम्हें नाम ढूँढने नहीं भेजा था। मेरी तो बस यही चीज़ थी कि तुम इसके महत्व को, इसकी सच्चाई को जान सको और तुम्हारे मन में जो ये व्यथा है कि तुम्हारे नाम में दोष है, तुम्हारे नाम में निरर्थकता है, ये तुम्हारे मन की भावना हमेशा के लिए ख़त्म हो जाए। तो ये थी हमारी नाम से संबंधित भावनाएँ। बहुतों बार आपने भी कईयों का नाम ऐसा सुना होगा जो नाम कुछ और उसकी करनी जो है, उसकी कर्म जो है वो उससे बिल्कुल अलग। और ऐसे में आप सोच सकते हैं कि नाम और काम में कितना का अंतर है और नाम कितनी आपकी महत्व को रखता है। तो आज की हमारी घटना, ये छोटी सी जो कहानी थी, ये इसी घटना पर आधारित थी कि नाम और उनके कर्म में कितने का फ़र्क है। इसीलिए अपने नाम पे मत जाइए, अपने कर्मों पर जाइए, कर्म को प्रधानता दीजिए। कर्म ही आपका नाम को ऊंचाई तक ले जाता है। चाहे आपका नाम कुछ भी हो, लेकिन आपके कर्म सही हैं, सच्चे हैं, सत्य पर आधारित हैं, तो आपकी हमेशा उन्नति होगी। जो पापक अपने नाम की उदासी के लिए उन अपने दोस्तों के साथ की गई बुराई से एकदम विचलित हो चुका था, उसे नाम का असली महत्व गुरुदेव की आज्ञा मिलने और पूरे नगर में उसे उस नाम की पहचान खोजने और नई नाम को ढूँढने के समय में जो लगा, उसने उसके गुण को, उसके हृदय की जो व्यथा थी, उस सभी को दूर कर दिया। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये कहानी अच्छी लगी होगी। नाम का महत्व, नाम किसी का कुछ भी व्यक्त नहीं करता, असली उसके कर्म ही व्यक्त करते हैं। संसार में की दृष्टि से जो सत्यकर्मी है उसी का नाम होता है और जो दुष्कर्मी या अकर्मक है उसका नाम बिल्कुल नहीं होता। दूसरों को कष्ट देता है, तुम वो कभी नाम उसका परिचय नहीं होता है। तुम गुणी बनो, चरित्रवान बनो, तब पापक अपने काम और कर्मों का अवध को समझने लगा और उसने वैसा ही किया और उसने अपने कभी भी नाम पर कोई भी उदासी नहीं आई, चाहे उसे कोई भी किसी भी तरीके से बुलाए, उसे तो बस अपने कर्मों पर ध्यान चला गया। तो आज की हमारी कहानी थी नाम में रखा क्या है।